अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस मॉड्यूल में हम इस बारे में बात करेंगे कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स को जो पोटेंशियल इन्वेस्टर्स हैं उन्हें अप्रोच करने से पहले अपना जो एंटरप्राइज़ है उसके फाइनेंशियल ड्राइवर्स को समझना ज़रूरी है उसके लिए कि क्या चीज़ उसकी जो एंटरप्राइज़ है, क्या फाइनेंशियल ड्राइवर्स है उसके। ये इसलिए ज़रूरी है कि अप्रोप्रिएट इन्वेस्टर को अप्रोच किया जा सके। अगर आपका मिशन जो है वो एनवायरमेंटल इश्यूज़ हैं तो ज़ाहिर है आप ऐसे इन्वेस्टर को अप्रोच करना चाहेंगे जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्टेड हो या वो करता हो, उसका ट्रैक रिकॉर्ड हो, उसको समझ हो। इसी तरह किस किस्म की फंडिंग जो है उसकी फॉर्म क्या होगी, वो ग्रांट होगी, वो सब्सिडी होगी, वो लोन होगा, डेट होगा, इक्विटी होगी। ये चीज़ डिटरमिन करने के लिए भी ज़रूरी है कि सोशल एंटरप्रेन्योर अपने फाइनेंशियल ड्राइवर्स को समझे। फाइनेंशियल ड्राइवर्स को समझने के लिए उसे अपने आप से कुछ क्वेश्चंस पूछने की ज़रूरत होती है जिनका हम इस मॉड्यूल में एनालिसिस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी का है कि सबसे पहले जो आपका कॉम्बिनेशन है वैल्यू का, यानी सोशल, एनवायरमेंटल और फाइनेंशियल कॉम्बिनेशन है आप आपके Social Entrepreneurship में, वो क्या फाइनेंशियली सस्टेनेबल है? क्योंकि अगर आप इन तीनों चीज़ों को कहीं बैलेंस नहीं कर पाते तो मुमकिन है आपका फोकस सोशल कॉज के ऊपर या सोशल रिटर्न के ऊपर ज़्यादा हो या इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट के ऊपर ज़्यादा हो और आपका फाइनेंशियल जो है आस्पेक्ट वो सस्टेनेबल ना रहे। और ये बहुत आम है Social Entrepreneurship में। हमने पीछे कहीं बात की थी कि 40% जो सोशल एंटरप्राइजेस हैं वो अपने पहले चंद सालों के बाद जो अर्ली स्टेज है उसके बाद वो फेल हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि वो जो बैलेंस क्रिएट करना है थ्रू आउट जिसमें इन्वेस्टर भी इंटरेस्टेड हो और आपका कॉज या मिशन जो है वो भी अचीव हो सके, सोशल इम्पेक्ट भी क्रिएट हो सके, ये बैलेंस बेहद ज़रूरी है। और अगर आप ये बैलेंस जो है आपके जहन में कोई इक्वेशन है तो अगला क्वेश्चन आपको अपने आप से पूछना है कि क्या ये फाइनेंशियली वायबल है।
Are there any investors जो इंटरेस्टेड होंगे इसमें इन्वेस्ट करने में? Are there any sources या forms of funding available for such a balance? क्या कोई ऐसी ग्रांट, कोई ऐसा फंड, कोई ऐसा लोन अवेलेबल है जो जो बैलेंस मेरे जहन में है या जो बैलेंस मेरी ऑर्गेनाइजेशन अचीव करना चाहती है उसको सस्टेन करते हुए फाइनेंशियली भी वायबल हो? ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि डिटरमिन करेंगे कि किस इन्वेस्टर को किस फॉर्म ऑफ इन्वेस्टमेंट के लिए सोशल एंटरप्रेन्योर जो है वो मुतवज्जो करता है या अप्रोच करता है। इसी तरह जो आपका बिजनेस प्लान है, जो हमने पिछले मॉड्यूल्स में डिस्कस किया बहुत डिटेल से, उसकी ऑपरेशनल एफिशिएंसीज़ क्या हैं, क्या खूबी है जो और किसी एंटरप्राइज़ का, वो बिजनेस एंटरप्राइज़ है या सोशल एंटरप्राइज़ है, उसमें नहीं है। आपके पास क्या क्वालिफिकेशंस हैं, क्या रिसोर्सेज हैं, क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ है जिसकी वजह से आपका प्लान जो है वो एफिशिएंटली वर्केबल है किसी और प्लान की निस्बत। सादा लफ्ज़ों में इन्वेस्टर आपके प्लान में आपका जो मिशन है, आपका जो प्रपोज्ड एक्टिविटी है, उसमें क्यों इन्वेस्ट करे, आप उसको क्या इंसेंटिव दे सकते हैं other than return. Of course अगर आप डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं कि एज अ सोशल एंटरप्रेन्योर आपकी क्वालिफिकेशंस हैं इस काम को करने की, आप अपने मिशन से कमिटेड हैं, आपके पास मिशन और विजन शेयर करने वाले वॉलंटियर्स मौजूद हैं, आपके पास एक्सपर्टीज़ हैं, ऐसे लोग मौजूद हैं जो इस काम को करने के एक्सपर्ट हैं और वो काम को करने के लिए विलिंग हैं, तो इन्वेस्टर सेफ़ महसूस करता है कि उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो सेफ़ होगी। और अगर ये क्वेश्चंस जो हैं आप इनके जवाब इन्वेस्टर को नहीं दे पाते या सेटिस्फैक्टरीली नहीं दे पाते तो इन्वेस्टर रिलक्टेंट होगा इन्वेस्टमेंट करने में। इसके अलावा सोशल एंटरप्रेन्योर को कंसिडर करने की ज़रूरत है कि उसकी जो एंटरप्राइज है उसमें अर्न्ड इनकम की क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। थ्रू आउट हमने बात की, लेकिन ख़ास तौर पर ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स के हवाले से बात की कि इवन नॉन प्रॉफिट जो Social Ventures हैं वो भी नॉन प्रॉफिट उस तरह से नहीं होते कि वो कोई इनकम अर्न कर ही नहीं सकते। वो एक्सेस रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं जो कि उनकी कॉस्ट से ज़्यादा अर्निंग होती है। तो ऐसे में क्या अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि अगर उसको जो लोन है या जो डेट है उसको सेटल करना पड़े तो क्या अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं उसके एंटरप्राइज़ के अंदर जिनके ज़रिए से वो उस लोन को सेटल कर सके। इसी तरह एसेट्स हैं।
वो एंटरप्राइजेस, वो सोशल एंटरप्रेन्योर्स जिनके कोई टेंजिबल सॉलिड एसेट्स होते हैं, उनको ना सिर्फ इन्वेस्टमेंट मिलने में आसानी होती है बल्कि एक तरह से वो एसेट एज अ गारंटी काम करते हैं। इन्वेस्टर मुतमईन हो जाता है कि अगर ये इनिशिएटिव या ये एक्टिविटी जो है वो रिटर्न ना भी ला सकी तो कुछ एसेट्स हैं जो कोलेटरल के तौर पे उसकी इन्वेस्टमेंट को की सेफ्टी या उसकी गारंटी के तौर पर काम करेंगे। फिर सोशल एंटरप्रेन्योर को ये कंसिडर करने की ज़रूरत है कि क्या वो कोई ऐसा काम कर रहा है जिस पर उसे कंटिन्यूस सब्सिडी की ज़रूरत होगी। मसलन ह्यूमन सर्विसेज हैं, एल्डरली केयर, चाइल्ड केयर और इस तरह के जो नर्सिंग के काम हैं, ये वो एक्टिविटीज़ हैं जिनमें या तो रिटर्न होता नहीं है या फिर जो है वो काफ़ी लंबे पीरियड के बाद रिटर्न आना शुरू होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक एल्डरली केयर की फ्री सर्विस आपने इस्टेब्लिश की, वो इतना अच्छा चला कि उसके बाद लोग पे करके वो सर्विस अवेल करने को तैयार हैं, तब कहीं जाके आपको रिटर्न आता है। तो क्या ऐसी सूरत में जो आपका पोटेंशियल इन्वेस्टर है वो इसके साथ कंफर्टेबल है इस अरेंजमेंट के साथ, और आपके इन्वेस्टर और आपका जो एंटरप्राइज है उसके दरमियान इस सब्सिडी की डिवीज़न के हवाले से क्या अरेंजमेंट होंगे कि क्या इन्वेस्टर्स को भी वो सब्सिडी मिलेगी या सिर्फ आपके बेनिफिशरीज़ को वो एलोकेट होगी। अगर सिर्फ वो एक्सक्लूसिवली बेनिफिशरीज़ के लिए है तो इन्वेस्टर को उससे किस तरह एक्सक्लूड किया जाएगा। ये सारी चीज़ें जो हैं वो इन्वेस्टर को अप्रोच करते हुए, उसको साथ इन्वेस्टमेंट पॉसिबिलिटीज़ को डिस्कस करते हुए उसके सामने सोशल एंटरप्रेन्योर ने रखनी है, क्योंकि इन्वेस्टर हो सकता है उसका कोई पास्ट एक्सपीरियंस ना हो या उसका वो फील्ड ना हो, वो सब सेक्टर ना हो जिसमें सोशल एंटरप्रेन्योर एक्टिविटी करने जा रहा है। इसी तरह सोशल एंटरप्रेन्योर को ये समझने की ज़रूरत है कि क्या उसका एंटरप्राइज या उसकी एक्टिविटी जो है वो इतनी कमर्शली वायबल है कि वो मार्केट का जो रिटर्न रेट है वो दे सके या डेब्ट को सेटल करने के लिए, उसको अदा करने के लिए इतनी इनकम उससे आ जाए कि वो जिस टाइम में, टाइम फ्रेम में वो उसने लोन लिया है वो उसको अदा कर सके। और last but not least equity के इश्यूज़। बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो हैं, जब सोशल एंटरप्रेन्योर के पास क्लियर प्लान नहीं है कि जो रिटर्न है वो कैसे होगा, जब उसके पास कोई कोलेटरल एसेट्स नहीं है जो वो कोलेटरल के तौर पर दिखा सके इन्वेस्टर को, ऐसे में इन्वेस्टर्स के लिए इक्विटी एक ऑप्शन होती है कि उसको उस एंटरप्राइज के अंदर मालिकाना हकूक़ या शेयर्स या किसी और फॉर्म में इक्विटी मिल जाए। तो क्या इक्विटी, जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है एंटरप्राइज का, जो उसकी लीगल इम्प्लीकेशंस हैं, उसके हिसाब से क्या इक्विटी ऑप्शन है?
क्या सोशल एंटरप्रेन्योर जो है वो इन्वेस्टर के साथ इस पॉसिबिलिटी को शेयर कर सकता है कि अगर किसी वजह से वो रिटर्न नहीं आता जो वो तय कर रहे हैं तो इक्विटी ले लेगा। और उसमें इम्पोर्टेंट ये भी है कि क्या इन्वेस्टर जो है वो इक्विटी में इंटरेस्टेड है, अगर है तो ज़ाहिर है वो इन्वेस्ट करेगा, अगर नहीं तो एक ऑप्शन जो है वो क्लोज़ हो जाती है सोशल एंटरप्रेन्योर के लिए। ये ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एंटरप्राइज़ के फाइनेंशियल ड्राइवर्स को डिटरमिन करते हैं, जिनकी बेसिस पर आप मखसूस किस्म के इन्वेस्टर्स और मखसूस किस्म की जो फंडिंग्स हैं उनको अप्रोच करते हैं। Thank you.